इस गुंडा राज को जनता राज बता रहे हैं और आधी राप घर में घुश कर पुलिसिया जुल्म और कहर जिस तरह से बरपा है महलाओं की चितकार जिस तरह से सुनाई पर रही है ये कौन सा राज है मुखमंत्री जी आप समधान यात्रा कर रहे हैं या समस्या यात्रा पैदा कर रहे हैं नमस्कार आप नीश पोनेशन देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ वंदना नितिस जी जंगल राज से जनता राज बता कर आपने गुंडा राज में बिहार को तब्दिल कर दिया है जिहां ये किसी और ने नहीं बलकि विहार विधान सभाग के निता प्रतीपक्च बिजय कुमार सिन्हा नी कहा यही नहीं उन्होंने यह भी कहा कि नितिस कुमार जिस तरह से आपके विधायकी कह रहे हैं कि जिला अस्तर से ले करके प्रखंड अस्तर तक काम नहीं हो रहा है तो ऐसे में आप क्या समाधान कर पाएंगे और भी कई ऐसे सवाल पर विजय सिन्हा ने नितिश कुमार को पर जमकर हमला बोला है छोड़े जाते हैं उन तमाम वीडियो के साथ देखिए मानिये मुख मंत्री जी इस गुंडा राज को जनता राज बता रहे हैं और आधी राप घर में घुस कर पुलिसिया जुल्म और कहर जिस तरह से बरपा है महलाओं की चितकार जिस तरह से सुनाई पर रही है ये कौन सा राज है मुख मंत्री जी आप समधान यात्रा कर रहे हैं या समस्या यात्रा पैदा कर रहे हैं आपके पुलिस बेलगाम हो चुके हैं किसानों की अपनी मुआबजे की मान करना और कमपनी के लोगों के साथ मिलकर ये बरश्ट पदाधिकारी कमपनी के चांदी के जूते की चमक में ये दमन कर रहे हैं आम जंता को धिककार है इसी सरकार को जो गरीब कमजोर लगुस इमांत किसानों पर अत्याचार करे उसके जमीन की मुआबजा देने की बजाए आधी रात में घुश करके उसके बहु बेटी के साथ इस तरह से अत्याचार करे ये कताई स्विकार नहीं है बिहार की जंता को और इस तरह का दमनकारी नीती का हम बिरोध करते हैं गोर भरत्रसना करते हैं और मापी मांगे ये सरकार और उस अफसर पर इमिडियेट करवाई करे किसानों को मुआबजा दे और जिस कमपनी के ब्रस्ट लोगों की मान सिकता से ये तो वहां का वीडियो बाइरल हो गया अ पुलिस को पैसे खिला कर किसानों की और उहां के अस्थानी ये नोजवानों को दमन करता है सोसन करता है ये दमन और सोसन बंद करें विहार के अंदर नहीं तो यहां के नोजवान उठेंगे और फिर आपके दमनकारी नीती का अंत करने का एक नया सुभारम करेंगी विहार सक्ति की धर्ति है और कोई सक्ति से विहार के नोजवानों को ड़रा नहीं सकता आप जो अत्याचार अपने अंकार में असत्ता के मंत्र मुगत्ता में मुख मंत्री उप मुख मंत्री जी जो खेल खेल रहे हैं भरष्ट्याचारियों के साथ बैट कर ये बंद कर ये ये कता ही पवित्र धर्ति को पवित्र मत करिये आप ही वो ब्यक्ति हैं जो उच्चाइट से उग्ल तारा सहरसा तक सो किलो मीटर की सरक केंद्र सरकार ने सुकिर्टी दिया और आज तक आपने जमीन उपलब्द नहीं कराया क्योंकि ये रोड सरक बनती तो देश के प्रधान मंती नरंद्र मोदी जी का जैकारा लगता आपका ये छोटा हर्द है और नीची सोच विकास की गति को रोक रहा है पूचिये उन मंती जो हस्तिनापुर के गुलाम बन करके साथ चल रहे हैं जबाब दें कि आज लोहट सहीत सकडी रयाम चीनी मिल क्यों बंद हो गया जंगल राज में जब बड़े भाई लालू प्रसाथ जादों का आतंग था ये चीनी मिल बंद हो गया हज्जारों लोग बेरोजगार हो गया जब NDA की सरकार हुई भारत सरकार के पहल पर हमारे उद्दोग मंत्री जब वहाँ पर इथनोल की फ्यक्टरी लगाने का कार्ज शुरू किये उस प्रोजग्ट को आपने क्यों रोग दिया अगर जो वह प्रोजग्ट चालू होता तो पचीस हज्जार लोगों को नोकड़ी मिलती और साबालाक लोगों को सोरुजगार का अवसर मिलता काउन जिम्यवार है मुक्मंत्री जी ये जंगल राज से जंता राज बताकर गुंडा राज पहुँचा रहे हैं ये समधान य से ज्यादा मितहला के छित्र से लोग पलायन किये देश के अंदर जाकर कि अपनी रोजी रोजगार और भविस्क की तलास में हर समाज के लोग उसमें हैं को हर जात के लोग हैं दलित सौसित फिरी तति पिचरा पिचरा अगरा सब समाज के लोग पलायन किया मुख मंत्री जी आपके बड़े भाई- छोटे भाई- 93 साल के पिरियड में पलायन नहीं रूख सका क्यांकि आपकी नियत में खोंट है आपकी नीती सफलакти नहीं हो तब रोजगार का सिर्जन होगा रोजगार का अफसर मिलेगा आपके राज्य में बरे भाई छोटे भाई की गलत नीती के कारण आज कई रोजगार का अफसर बंद हो गया तांस्पोर्टेशन का अफसर बंद हो गया आपके गलत नीती के कारण लोग बेरोजगार हो रहे हैं और जो नया रोजगार का सिजन करता कहां से आएगा जो है वो भी प्लाइन करने का सोच रहा है क्योंकि उसके मन के अंदर आपके अपराधा और ब्रस्ताचारियों की जामात सरकार में बैटी है जिसके भैसे वो यहां से हटना चाह रहा है आप क्या समधान करने जा रहे हैं आप दो ही बिसाएं आपका है कि सबालाख लोगों को रोजगार का रोजगार का अबसर्द है आप इतना उलका प्रोजक्ट चालू करेंगे या नहीं ये बता दें आप जो उच्छ से उग तारा जो भारत भारत माला फे